वेलकम प्यारे अगनी विरो एक बार फिर से आपका अपने चैनल में स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है कि हम इस चैनल पर पिछले वर्सों में यह पिछली रेलियों में पूछे के प्रशनों को हल कर रहे हैं ताकि आप अपनी तयादियों को परक सकें और आने वाली भ है तो चलिए तैयार हो जाते हैं और देखते हैं उसका पेपर है और उसमें हम DTH है कि कौन-कौन ट्रैंगल है या एक संभाहूत रिपुझे जिसकी एक बुझा 12 सेंटीमेटर की है इसके लिए इसका क्या बताना है एरिया बताना है तो एरिया क्या होता है एक्विलेटरल ट्रैंगल या संभाहूत रिपुझे रूट 3 by 4 into a square यह होता है तो इसका जवाब हो जाएगा रूट 3 by 4 into 12 into 12 यह चार से गया तीन वार और यह हो गया 36 रूट 3 इसका आंसर हुआ 36 रूट 3 सेंटीमेटर इसका है तो आप सभी ने देखा प्यारे अगनी वीरो कि अगर फॉर्मला याद था तो यह क्यूशन आपके लिए बहुत ही आसान क्यूशन था और अगर फॉर्मल सब्रक्रात करनी है जो कि 70 से विवाज्य हो ऐसी में सबसे बढ़ी सरद हो कोई क्या हो सकती है यहीं हो सकती इससे बड़ी संक्या और कोई नहीं हो सकती है तो इसमें से क्या करना है सत्रा का भाग देना है तो आप क्या करो सत्रा का भाग देदो सिंपल यहां से मैं बताता हूं तरीका सत्रा का भाग देदो सत्रा का भाग दो कितनी बार जाएगा यह पांच बार जाएगा यहां से आया चार यहां से आया एक और यह फिर सत्रा का भाग कितनी बार जाएगा ओसट के आट वार जाएगा तो यहां से थीन यहां से एक पिर नो फिर आठ बार चलाएगा फिर यहां से आए यह द टीन यह नो यह दो बार गया यह आप वेथा रिमेंडर पांच क्या वचा आश्चे और लकुत a पांश हम नहीं दो गुच लिया सोला का भाग देने पर सबसी बड़ी संख्या बताइए तो आप सोला के बाग देजिए सबसे बराब इस पांच रिमेंडर गया इससे घ्टा देना इस पांच को इस मिसे घ्टा देना तो नो नो. hem से पांच गटाऊगे तो क्या आएगा 99994 यह हो गया आपका आंसर यह हमेंसा सेशफल इसमें से करना है इस नंबर में से हटा देना है तो कैसा लगा आपको यह तरीका जान कर अगर अच्छा लगा हो तो लाउन चाले लीडियो पर आते हैं अगले क्युश्न पर है pouring की प्रहाइप की तुलना में क्या है तीन मिनट में भर सकते हैं तीस मिनेट में बर सकते हैं तो तीस कारेशमता से आदे घंटे में कितना बरेंगे दो पानी भर देंगे दो यूनिट पानी भर जाएगा अब इस दो यूनिट पानी को धीमी पाइप को टैंक भरने से क्या लेगा धीमे वाला पाइप कौन सा सेकेंड वाला पाइप है उसकी कारेशमता एक है तो दो काम करना है और एक की कार्णियर शम्ता है तो दो गंटे लगेंगे तो यह मिसका आंसर हो गया दो घंटे बहुत सही जवाब मैं जानता हूं आपने एक्विशन हल कर लिया और नहीं किया क्यों तो यह बस तरीका समज और कैसे हल करना है आपको ठीकर चलिए दोस्तों अग्ला क्यों तो ऐसे दस के प्राइम फेक्टरस के लिए दो इंटू पांच ऐसे पंदरा के प्राइम कर लिए तीन इंटू पांच ऑब इसे अब ऐसे प्र्प्राइस करने के बाद करते क्या है हैं जोड़े बनाने के स्टार्ट करते हैं सबसे पहले 5 नंबर दी ओैं तो 5 यसा कोई नंबर आ रहा है य कि 5 बार रिपीट हो रहा हूं sound भूंसको लिखेंगे सभसे पहले ऐसा कोई भी नमबर नहीं है जो पांस बार रिपीट हो रहा हो यह मिल जब गया हूं और कोई नमबर चाहर बार नहीं आ लावा देखते हैं हमारे पास यह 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 कैंसल हो गए ठीक है अब बचे क्या पांच भी देखिए तीन बार आ रहा है यह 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 तो पांच लिग दिया यहां पर उसके लावा और आगे क्या आ रहा है अब कोई नंबर आ रहा है कि तीन बार तीन बार आप कोई नंबर न देखें आप 24 25 24 तियां 120 240 कि लिए बहुत बढ़िया आपने इसे जवाब दे दिया होगा इसके लावा और तरीके भी है आपको जो तरीका आता है उस तरीके से यानि की डिस्काउंट दिया गया है तो एकल चूट क्या हो गी माल लेते हैं कि 100 रुपेया कोई ऊपर के तीन जीरो से निचे के तीन जीरो के इंसलों गये बच्चा कि तना नीचे एक जीरो और टू आठ बैचास जिरो है तो बैटर तू सासां से किया तो सद्वे चुछ आप और एक उन्हHNाज और 5255 छ रह गया पहले वह नमबर कितना था 100 तोटल डिसकाउंट कितने का मिला है 4649.6 का 49.6 परसेंट का डिसकाउंट मिल चुका है आप देख सकते हैं सो हमने वह नम्बर लिया था अगर उस पर सारे डिसकाउंट दे दिए सारे डिसकाउंट ऐसे कितने भी देदे आप परसान मत तो यह एकर 30 पर संट के आगे 20% व अगर बेश दिया है तो उसे क्या दे दिया है ढहुत बड़िया चलिए अगले कुश्चन पर आते हैं एक गाउं में पुरुष का महिफा पांच पांच अनुपात तीन है और गाउं में अगर 800 पूरुस है कितनी है मैलाओं और पूरुस यानि महिला और पूरुस का पंच और महिलाओं का तिन है इसमें से क्या बोल रहा है कि एक elaboration और ने सो बटाथ यह जागा एक ये कि यूनिट के वेलिए किटना है एक टीन युनित अगर पुरिश्ट यूनित तो इसकी तिन ने क्या था है तो एक यूनिट कितना एक उनित तीन हो जाएंगी एक спो पूरा करेंगे राम की बात करेंगे अगर पूरा करेंगे राम की बात करें अगर तो पूरा करता है और मुहन की बात करें तो सबसे पहरें का में लिलो तो हो जाएगा तो इस तोटल आप कर देश है तो दस एक दिन में 10 10 दिन में आगर तो ऐसे 15 दिन अगर लगने तीस काम करने में तो एक दिन में कितना काम होगा यह दिन में 5 काम हो जाता है तो तीस काम को करने में कितने दिन लगेंगे तो पांच यागे छे दिन हैं इनका तीज काम हो तीन और दो की अनुपात में काम कर रहा थे तो इतना काम हो गैंज नहीं सब्लब यह दूसरा ऑपस्षन है 21-4 तीसरा ऑप्षन है कि अन्तर कितने का यह भी नहीं यह आंसर यह थी तेरा का यह हमारा आंसर हो सकता है 21 और 11 यह योग है 25 और अंतर है कितने का 3 यह भी आंसर निखल किया नंबर 3 तो कई बार क्यों से भी हो सकते हैं कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जुरूत नहीं है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्यूशन देखते हैं अगला क् स्काल कि इसका क्या बताना प्रस्ठीशेत्र लोत उबुए इसका क्या बताने ऐसका व्लाइक आहसी में8-4 go चलिए जो मैंस्यलेशन के सबस्क्राइब करादी सब्सक्राइब को सबतwo सब्सक्राइब करके आपका ओने चाहिए आगे दिखते हैं रेख वर हाले हैंति दे यह सब्सक्राइब साते हुछ आप सभी के पास मेंरेब'RE होना अप सब के पास में वगां थी खींटब अगर अवसत आयू है तो हर सभी के पास 10-10 वर्स है तो बारा लोगों की टोटल आयू दस वर्स के साफ़ से कितने हो जाएगी 120 हो जाएगी यहीं बोल रहा है अगर 11 लोग जो बचे जो एक को हटा दें अगर किसी को हटा दें तो उससे उसकी सब्सक्राइब करता है तो आप सभी बढ़ता है तो आप सभी बढ़ते हैं आगे क्योशन बढ़ते हैं क्योशन नमबर है 11 Italy bili के मूलधन को 15% प्रति वर्शक की धें से चार वर सब्सक्राज को साध्रण ब्याज क्या होगा अर्ज होगा किया है प्रिंसिपल लेर टाइम है तो इंट्रेस्ट निकालना है principle कितना है हमारा मूलदन कितना अठाराजार चारसोचालिस उसमें 15 प्रसेंट का रेट और टाइम हमारा चार वर्स है तो सो से दिया यह पच्छीस बार अधर यह पांस बार यह तीन 24 रुपे हो जाएंगे इसके आंसर इसका ब्याज कितना हो जाएगा 11,0004 रुपे तो आपने देखा है यहाँ पर क्या सिंपल सा फॉर्मला था इंट्रेस्ट ब्रावर पी आई टी यह क्या था सिंपल इंट्रेस्ट का फॉर्मला होता इससे याद रखेंगे आप ठीक है तो आसानी से क्यूशन निकल जाएगा चली अगले क्यूशन पर आते हैं अगला क्यूशन दिया हुए एक 30 सेंटर लंबे और 30 मीटर लंबे और 20 मीटर चोड़े एक आयत का परिमाप बताना है परिमाप एनी पेरिमेटर पेरिमेटर एनी कि उसके सभी बुजाओं की लंबाई इनका सम कर दो 20-20-40 और 30-40 और 600 इनका परिमेटर एनी परिमाप क्या होगा वह बहुत यह आसान सा क्यूशन चलिए आगे बढ़ते हैं एक केंटीन में एक सब्ता के लिए 28 दर्जन के लिए क्या सकता होगी सिंपल सा क्यूशन है यह क्यंटीन है साथ दिनों में सब्ता में साथ दिनों में 28 दर्जन के लिए काम में रहता है 28 तो टाल के लिए 28 इंडु बार्ण यहअर्ट टाल सकती हो एक दिनπο claw हो रहे हैं अगर 48 के लिए प्रति दिन खर्च हो रहें तो 47 दिनों में केलो कि जाओ सकता कितनी होगी तो 48 दिन में एक दिन में 48 के लिए तो 47 दिनों में यह कितने के लो जाएंगे टोटल इनको मल्टिप्लाइ कर दें ठीक है तो आपने देखा बहुत यहां सा क्योशन था चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्योशन पर आते हैं यह कुशन मैं आपके लिए छोड़ के जाता हूं यह कुशन आपको मैंद का इक कशन है अभी निकाला था तौक बचए ते जो बाकी की बचे नंबर सब्सक्राइब करने जिनके जोड़े बन रहे हैं जो जो एक साथ सिमिलर किसी और के प्राइम फेक्ट्रस में आ रहे हैं वही नमबर सिर्फ लेने अगर नहीं होगा कुछन तो मैं यह कुछन अगले सेशन में करवाऊंगा पर इसका जवाव आपको कमेंट सेक्षन में बताना है बच्चो ठीक है यह हो गया अपना मैत का सेक्षन खतम हो बता हुआ यहां पर आते हैं अपन रीजिनिंग के सेक्षन पर रीजिनिंग का सेक्षन भी क्या है यदि चलिए पहला किशन आपके सामने है पी के की मा है पी के की मा है मा का मतलब समझते हैं यह उपर हो गया यह पी की मा है तो माइनस से दिखा देंगे मा को पी के की मा है के डी की बहने के जो है डी की बहने तो के डी की बहने इस तर मिन्जब आह यह मालो कोई है इसका पिता यह है पिता की पिता की ऐन जो हंगी we क्या होंगी हमारी दादी होंगी क्या होंगी यह रह सही उत्तर बहुत है यह क्कल से पहले दिन मंगलवार था यह कल से पहले परसो परसो क्या हो गया उसके बाद आने वाला कल यह परसो कहलाता यह शुक्रवार बहुत ही बढ़िया जवाब जवाब का मैं जानता हूं इसका जवाब सभी ने दिया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं आग लाकियोशन है आपके सामने एक सिरीज दिए अलफाबेट लेटर्स की कि सी एम एम कॉमा ई ओ ओ जी क्यू और ब्रेकेट जो आपको बताना है इसके बाद के यू यू और एक चीज बताईए यहां पर यह देखिए लेटर्स रिपीट और हैं मुझे दिख रहे हैं बहुत आसानी से यहां पर जो भी आएगा यहां पर चल गया दो लेटर्स एक पी का एक्कीस होता है यह सब लेटर्स आपको क्या होना चीज याद होना चीज यह जब याद होने तभी आप आसानी से वटापट करकिता हैं कि हमने यह दिखेगा यह तेरा और घूफ यह जाने वाला है या फिर आपको थोड़ा समय लगने वाला है और समय बचाने के लिए लेटर्स याद करने है बहुत बढ़िया चलिए अगले क्विश्ण पर आते हैं अगला क्यूशन आपकी स्क्रीन पर है है और कॉमा 121 ये इस सिरीज का क्रेंशन है एक नोव पच्चीस उन्चास है है को एक है किसकर तो आप देखने की कोसिश की जी सबसे पहले अगर मैं देखे तो यह क्ला कैस्कुर्य यह क्वाच यह क्या सकुए यह क्या बिल्कुल है यानि कि यह सिरीज कंप्लीट और यह नहीं यहां पर क्या आएगा नो का इसकार कितना एटीवन बहुत यह सई जवाब आपने दिया सभी ने चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्यूशन है यह दि ऑर यहां पर दक्शन की और यहां पर यहां पर कौन है पाच मीटर दोडरी पर और के जो है व्क पूरु की और पांच मिटर के फ का पूरु की अगर देखा जाय तो क्या है ये नौर्थ है बिल्कुल नौर्थ उपर की दर्ब क्या होता है नौर्थ होता है उत्तर दिशा इसका रलए ऊंसर हो गया चलिए बहुत ही असना सा पर देखा कि मैं हमने पूरे के पूरे देखा है आपने बिश्व ने की यह कि होगी पॉज करकर मुझे पता है अगर आपने वुद्ट के आपको जुरूत है में मैं कि उस टौपिक के बारे में आपको जानना है datos वह आप कमेंट सक्शन बेक में कमेंट करके बता सकते हों उसका टौपिक किस तरी Conference करें वहां अगले सेशन में प्रोवाइड करवा देंगे तो वीडियो अगर पसंद आया हो आपका अगर सॉलूशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सेर और सब्सक्राइब जुरूर कीजिए का चैनल को मिलते हैं अगले किसी सेशन में अगले पेपर को सोल करेंगे हम जैसे यह करेंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आपको आपकी तैयारी में मजबूती प्रदान हो सके मिलते हैं अगले वीडियो में थैंकि सो मच बाइबाइब झाल